नमस्कार, VKBNews के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप मेरे साथ देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास और चुनिंदा खबरें। पोर्ट ब्लेयर स्थित जेल के उस कोठड़ी में जहां वीर सावरकर कैद थे, वहां जूते चप्पल पहनकर न जाने का अनुरोध किया गया है। अब वहां लगाए गए एक बोर्ड पर बाकायदा लिखा हुआ है, कृपया अपने जूते चप्पल बाहर ही निकाले। उधर अभिनेत्री जैकलीन फर्नांडीस की मनी लॉन्ड्रिंग मामले में मुश्किलें खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। मुंबई एयरपोर्ट पर हिरासत में लेने के बाद अनिवार्य शर्तों के साथ उन्हें छोड़ दिया गया। इसी बीच पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि नए डॉक्टरों को युवावस्था में ही अपने मातृभूमि में सेवा देनी चाहिए। हमारी प्रेरणा धन नहीं बल्कि ज्ञान और सेवा देना होनी चाहिए। तो शिवसेना सांसद राउत संजय राउत ने कहा कि ममता बनर्जी कांग्रेस को छोड़कर विपक्ष का गठबंधन बनाने के लिए सोच रही है। पलटवार में पूर्व मुख्यमंत्री पृथ्वीराज चव्हाण ने कहा कि ममता को विपक्षी एकजुटता को तोड़ने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। इसके अलावा राज्य के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने परमबीर सिंह का बयान दर्ज किया। जांच एजेंसी ने पाँच घंटे तक पूछताछ की। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
पोर्ट ब्लेयर स्थित जेल की उस कोठड़ी में जहां वीर सावरकर कैद थे, वहां जूते चप्पल पहनकर न जाने का अनुरोध किया गया है। दरअसल रावेर तहसील के निम्भोरा के एक सामाजिक कार्यकर्ता डॉक्टर एस टी चौधरी तीन साल पहले वहां गए थे। तब उन्होंने देखा कि कुछ पर्यटक सेल के अंदर में चप्पल और जूते पहने हुए ही जाते हैं और कोई भी उन्हें ऐसा करने से नहीं रोक रहा है। हालांकि उन्हें उस समय पर्यटकों के लिए जूते चप्पल बाहर निकालने के लिए आवश्यक होर्डिंग लगाना संभव नहीं था। इसके बाद रावेर के शिक्षक और पत्रकार दिलीप वैद्य, प्रकाश पाटिल, विठोबा पाटिल आदि ने इस विषय को लेकर फिर अंडमान जाने का फैसला किया। वहां डॉक्टर एस डी चौधरी ने वैद्य को अंडमान प्रकोष्ठ में जूते चप्पल न पहनने का अनुरोध बोर्ड लगाने का सुझाव दिया। इस पर दिलीप वैद्य, प्रकाश पाटिल, विठोबा पाटिल और परिवार ने उस सेल के बाहर एक नोटिस बोर्ड लगाया है, जिस पर लिखा है, कृपया अपने जूते चप्पल बाहर ही निकालें। इनका कहना है कि यह स्थान लाखों भारतीयों के लिए पूजा और तीर्थ स्थल है। हम सभी जिस तरह पूजा स्थल को पवित्र मानते हैं, उसकी पवित्रता बनाए रखने के लिए हम जूते या चप्पल नहीं पहनते हैं। उस तरह का आचरण यहाँ भी करें। अभिनेत्री जैकलीन फर्नांडीस की मनी लॉन्ड्रिंग मामले में मुश्किलें खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। रविवार को जैकलीन फर्नांडीस को मुंबई एयरपोर्ट पर हिरासत में लेने के बाद छोड़ दिया गया। जैकलीन फर्नांडीस के खिलाफ ईडी ने लुकआउट नोटिस जारी किया था।
इसलिए उन्हें एयरपोर्ट पर रोका गया। हालांकि बाद में उन्हें देश से बाहर जाने की इजाजत मिल गई। जैकलीन फर्नांडीस को सूचित किया गया कि उन्हें दिल्ली में ईडी के सामने पूछताछ के लिए पेश होना है। ईडी उनके खिलाफ जल्द ही नया समन जारी करेगी। सुकेश चंद्रशेखर ने 200 करोड़ वसूली मामले में जैकलीन फर्नांडीस का बयान prevention of money laundering act के तहत दर्ज किया था। जैकलीन इस मामले में एक गवाह है। एजेंसी इस बात की जांच कर रही है कि ठग सुरेश चंद्रशेखर और जैकलीन के बीच कोई वित्तीय लेन देन तो नहीं हुआ। दिल्ली की रोहिणी जेल में बंद सुकेश चंद्रशेखर पर एक कारोबारी से एक साल के अंदर 200 करोड़ रुपए की रंगदारी वसूलने का आरोप है। उसके खिलाफ जबरन वसूली के 20 से ज्यादा मामले दर्ज है और उसने जेल के अंदर से ही एक रैकेट संचालित किया हुआ है। मूल रूप से श्रीलंका की रहने वाली जैकलीन को बॉलीवुड एक्टर सलमान खान का करीबी माना जाता है। विधानसभा में विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि प्रदेश के पूर्व की भाजपा सरकार में नए डॉक्टर ग्रामीण इलाकों के सरकारी अस्पतालों में सेवाएं देने के लिए तैयार नहीं थे। इस कारण सरकार के सामने गांव में स्वास्थ्य सेवाएं पहुंचाना बड़ी चुनौती थी। इसके मद्देनजर ही टेलीमेडिसिन योजना शुरू की गई थी। तकनीकी की मदद से डॉक्टरों को गांव के सरकारी अस्पतालों से ऑनलाइन जोड़ा गया। इससे डॉक्टरों ने शहर में रहते हुए गांवों के मरीजों के इलाज में सहयोग देना शुरू किया। अब हम पर व्यावसायिकता और स्पर्धा बड़े पैमाने पर हावी हो गई है। मरीजों का दर्द कहीं पीछे छूटता जा रहा है। यह विडंबना है। नए डॉक्टरों को युवावस्था में ही अपने मातृभूमि में सेवाएं देनी चाहिए। हमारी प्रेरणा धन नहीं बल्कि ज्ञान और सेवा देना होनी चाहिए। वे सातारा के कराड़ के एक निजी मेडिकल कॉलेज में आयोजित कार्यक्रम में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश भर के स्वास्थ्य केंद्रों को हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर के रूप में तब्दील करने का फैसला किया है। इससे देश में सबसे अधिक निवेश स्वास्थ्य आधारभूत संरचना के क्षेत्र में होगा। एक साल में स्वास्थ्य आधारभूत ढांचे के क्षेत्र में दो लाख तेरह हजार करोड़ रुपए का निवेश होगा। इस निवेश के अनुरूप मानव संसाधन की आवश्यकता पड़ेगी। शिवसेना सांसद संजय राउत ने कहा कि मुझे उम्मीद है कि ममता विपक्ष के सभी दलों को साथ लेकर चलेंगी। हालांकि वह कांग्रेस को छोड़कर विपक्ष का गठबंधन बनाने के लिए सोच रही है। इस पर तंज कसते हुए कांग्रेस के वरिष्ठ नेता तथा पूर्व मुख्यमंत्री पृथ्वीराज चव्हाण ने पुणे में कहा कि ममता को विपक्ष की एकजुटता को तोड़ने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। कांग्रेस के बिना विपक्ष का गठबंधन नहीं बन सकता है। यदि कांग्रेस को छोड़कर गठबंधन बनाया भी गया तो वह सफल नहीं हो पाएगा। यदि ममता की कोई राजनीतिक महत्वाकांक्षा है तो उसमें कुछ लगत नहीं है, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हराने के लिए विपक्ष के सभी दलों को एकजुट होना चाहिए। गौरतलब है कि अपने मुंबई दौरे के दौरान ममता बनर्जी ने प्रदेश के पर्यटन मंत्री आदित्य ठाकरे से मुलाकात कर दोनों प्रदेशों के पर्यटन के बारे में चर्चा की थी। ममता का कहना था कि पश्चिम बंगाल और महाराष्ट्र दोनों प्रदेशों के बीच पर्यटन का आदान प्रदान बढ़ना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने आदित्य ठाकरे से मुंबई में बंगाल भवन बनाने के लिए भूखंड उपलब्ध कराने की मांग की है। ममता का कहना था कि पश्चिम बंगाल से मुंबई के परेल स्थित टाटा कैंसर अस्पताल में इलाज के लिए आते हैं।
लेकिन उनके लिए यहाँ पर रहने की व्यवस्था नहीं हो पाती। यदि पश्चिम बंगाल के लिए एक भूखंड मिला तो वहाँ पर बंगाल भवन बनाया जा सकेगा। राज्य के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने निलंबित आईपीएस और मुंबई के पुलिस आयुक्त रहे परमबीर सिंह का बयान दर्ज किया है। जांच एजेंसी ने पाँच घंटे तक सिंह से पूछताछ की। बता दें कि सिंह ने देशमुख पर मुंबई के रेस्टोरेंट और बारों से हर महीने 100 करोड़ रुपए की वसूली का आरोप लगाया था। हाईकोर्ट के आदेश के आधार पर सीबीआई ने मामले की प्राथमिक छानबीन जांच के बाद देशमुख और दूसरे आरोपियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की। इस एफआईआर के आधार पर ईडी ने भी मामला दर्ज कर छानबीन शुरू की। ईडी मामले में देशमुख और उनके सहयोगियों को गिरफ्तार भी किया है। इस मामले में बयान दर्ज करने के लिए ईडी ने सिंह को तीन बार समन भेजा था, लेकिन वे हाजिर नहीं हुए थे। अदालत ने कई समन और नोटिस भेजे जाने के बाद उन्हें भगोड़ा भी घोषित कर दिया था। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट से गिरफ्तारी से राहत मिलने के बाद सिंह मुंबई आए और अपने खिलाफ दर्ज मामलों में पुलिस और अदालत के सामने पेश हुए। हालांकि उन्हें ड्यूटी से बिना बताए गैर हाजिर रहने और दूसरे आरोपों के आधार पर निलंबित कर दिया गया। अब वे अदालत के सामने हैं और कई मामलों का सामना कर रहे हैं।
देश के लिए आज की सबसे बड़ी खुशी खेल के मैदान से है। भारत ने सोमवार को दूसरे और अंतिम टेस्ट क्रिकेट मैच के चौथे दिन न्यूजीलैंड को तीन सौ बहत्तर रन से करारी शिकस्त देकर दो मैचों की सीरीज एक शून्य से जीत ली। इसी बीच कोरोना को लेकर हैरत भरी जानकारी है। ओमिक्रॉन के खतरे को भांप भारत के कई लोग दूसरे देशों में जाकर बूस्टर डोज ले रहे हैं। इन लोगों में बड़े उद्योगपति घराने या फिर बड़ी कंपनियों में उच्च पदों पर काम करने वाले लोग शामिल हैं। तो यूपी के चंदौली जिले में सपा विधायक समेत 100 लोगों पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। आरोप है कि विधायक ने गुस्से में सीओ का सिर पकड़कर अपने सिर से लड़ा दिया था। वहीं इलाहाबाद हाईकोर्ट ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली में नई कानून व्यवस्था बनाते हुए बहू या विधवा बहू को भी परिवार की श्रेणी में रखने का आदेश दिया है। अदालत ने कहा कि परिवार में बहू का अधिकार बेटी से ज्यादा है। इसके अलावा मुस्लिम युवक के जय श्री राम का नारा लगाने से हुआ विवाद और बढ़ गया है। सफाई में मुस्लिम युवक ने कहा कि जिस मुल्क में हम रह रहे हैं उसकी जय जयकार करनी चाहिए। उलेमाओं का क्या कहना है उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
भारत ने सोमवार को यहां दूसरे और अंतिम टेस्ट क्रिकेट मैच के चौथे दिन न्यूजीलैंड को तीन सौ बहत्तर रन से करारी शिकस्त देकर दो मैचों की सीरीज एक शून्य से जीत ली। न्यूजीलैंड की टीम 540 रन के मुश्किल लक्ष्य का पीछा करते हुए अपनी दूसरी पारी में एक सौ सड़सठ रन पर आउट हो गई। भारत ने अपनी पहली पारी में 325 रन बनाए थे, जिसके जवाब में न्यूजीलैंड की टीम बासठ रन पर सिमट गई थी। भारत ने अपनी दूसरी पारी सात विकेट पर दो छिहत्तर रन पर समाप्त घोषित की थी। दोनों टीम के बीच कानपुर में खेला गया पहला टेस्ट मैच ड्रॉ छूटा था। यह भारतीय क्रिकेट टीम की घर में लगातार चौदहवीं टेस्ट सीरीज जीत है। वहीं साथ ही यह टेस्ट क्रिकेट में भारत की सबसे बड़ी जीत है। इसके साथ ही भारत ने 2021 में अपना सातवां टेस्ट मैच जीता है। भारतीय टीम ने न्यूजीलैंड के खिलाफ मुंबई टेस्ट मैच जीतने से पहले इंग्लैंड के खिलाफ दो टेस्ट मैच जीते थे और इससे पहले तीन मैचों में भारत ने अपनी मेजबानी में इंग्लैंड को हराया था। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया दौरे पर भी भारतीय टीम ने एक टेस्ट मैच जीता था। इससे पहले तीन सौ सैंतीस रन से 2015 में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ जीत दर्ज की थी। फिर 2016 में न्यूजीलैंड के खिलाफ 321 रन की बड़ी जीत मिली थी। भले ही भारत में अभी तक बूस्टर डोज को लेकर कोई फैसला नहीं हुआ है, लेकिन जल्द ही इस पर कोई निर्णय लिया जा सकता है। कोरोना वैक्सीन की अतिरिक्त खुराक को लेकर कई बैठकें भी हो चुकी है। वैज्ञानिक भी इसकी जरूरत बता चुके हैं। ऐसे में जल्द ही केंद्र सरकार बूस्टर डोज को लेकर दिशा निर्देश जारी कर सकती है। संभव है कि पहले चरण में बूस्टर डोज बुजुर्गों व खराब इम्यूनिटी वाले लोगों को दिया जाए। इस बीच खबर है कि ओमिक्रॉन के खतरे को भांप भारत के कई लोग दूसरे देशों में जाकर बूस्टर डोज ले रहे हैं। इन लोगों में बड़े उद्योगपति घराने या फिर बड़ी कंपनियों में उच्च पदों पर काम करने वाले लोग शामिल हैं। उद्योग जगत के लोगों का कहना है कि लोग अपनी इम्यूनिटी को लेकर चिंतित हैं, इसलिए चिकित्सीय परामर्श के बाद वे विदेश यात्रा कर रहे हैं। एक बड़ी कंपनी के शीर्ष अधिकारी ने कहा कि उनके यहाँ के कई कर्मचारी बूस्टर डोज के लिए अमेरिका की यात्रा कर चुके हैं। भारत से जो लोग बूस्टर डोज के लिए विदेश यात्रा कर रहे हैं, उनका पसंदीदा देश ब्रिटेन और अमेरिका है। वहीं फाइजर के अतिरिक्त खुराक लेने वाले दुबई भी जा रहे हैं। एक कंपनी के सीईओ ने कहा कि भारत में अभी तक बूस्टर डोज को लेकर फैसला नहीं हुआ है। मुझे नहीं पता कि यह कानूनी है या गैर कानूनी, लेकिन लोग स्वास्थ्य के प्रति चिंतित हैं और खुद को बचाना चाहते हैं, वे जोखिम नहीं लेना चाहते हैं। यूपी के चंदौली जिले में सपा विधायक समेत 100 लोगों पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। दरअसल वहां के रामगढ़ स्थित किनारा मठ पर मुख्यमंत्री का कार्यक्रम आयोजित किया गया था। इस दौरान कुछ सपा कार्यकर्ता मुख्यमंत्री को ज्ञापन सौंपने जा रहे थे। इसमें पूर्व सांसद रामकिशन यादव, सकलडीहा विधायक प्रभु नारायण सिंह यादव, पूर्व विधायक मनोज सिंह डब्ल्यू, जिलाध्यक्ष सहित दर्जनों सपा नेता भी शामिल थे। सपाइयों का काफिला जैसे ही चहनियों के समीप लक्ष्मणगढ़ पहुंचा, पुलिस ने उन्हें रोक दिया। इस दौरान Sakaldiha CO Anirudh Singh police force के साथ सपा कार्यकर्ताओं को समझाने की कोशिश की। इसी दौरान सकलडीहा विधायक प्रभु नारायण सिंह यादव ने सीओ अनिरुद्ध सिंह का सिर पकड़कर अपने सिर से लड़ा दिया। सीओ के साथ बदसलूकी होने के बाद पुलिस ने सपाइयों पर लाठीचार्ज कर दिया। सूचना मिलने के बाद पीएसी भी मौके पर पहुंच गई। वहीं पूर्व सांसद रामकिशन यादव ने जिला प्रशासन पर तानाशाही करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि जिले की समस्याओं से मुख्यमंत्री को अवगत कराना किसी प्रकार से अनुचित नहीं है। पुलिस ने रोका तो दोनों में झड़प हो गई थी। इस दौरान सकलडीहा में सपा विधायक ने सीओ का सिर पकड़कर अपने सिर से लड़ा दिया था। अब इस मामले में मुकदमा दर्ज करने की तैयारी चल रही है।
इलाहाबाद हाईकोर्ट ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली में नई व्यवस्था बनाते हुए बहू या विधवा बहू को भी परिवार की श्रेणी में रखने का आदेश दिया है। इसके साथ ही सरकार से 5 अगस्त 2019 के आदेश में बदलाव करने का निर्देश दिया है। हाईकोर्ट ने अपने आदेश में कहा कि परिवार में बेटी से ज्यादा बहू का अधिकार है। हाईकोर्ट में अपने इस आदेश में Uttar Pradesh power corporation limited supra, Sudha Jain बनाम उत्तर प्रदेश राज्य, गीता श्रीवास्तव बनाम उत्तर प्रदेश राज्य के केस का हवाला भी दिया और याची पुष्पा देवी के आवेदन को स्वीकार करने का निर्देश देते हुए उसके नाम से राशन की दुकान का आवंटन करने का निर्देश दिया है। याची पुष्पा देवी ने हाईकोर्ट के समक्ष आवेदन किया है कि वह विधवा है, उसकी सास महादेवी देवी के नाम राशन की दुकान आवंटित थी। 11 अप्रैल 2021 को सास की मौत हो गई। उसके बाद उसके परिवार में ऐसा कोई पुरुष या महिला नहीं बचा जिसके नाम से राशन की दुकान आवंटित की जा सके। लिहाजा वह अपनी सास की विधिक उत्तराधिकारी है और उसके नाम से राशन की दुकान का आवंटन किया जाए। लेकिन अथॉरिटी ने यह कहकर उसका प्रत्यावेदन निरस्त कर दिया कि उत्तर प्रदेश सरकार के 5 अगस्त 2019 के आदेश के तहत बहू या विधवा बहू को परिवार की श्रेणी में नहीं रखा गया है, लिहाजा बहू को राशन की दुकान का आवंटन नहीं किया जा सकता है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सहारनपुर में हुई जनसभा में एक मुस्लिम युवक के जय श्री राम का नारा लगाने से हुआ विवाद और बढ़ गया है। दरअसल 2 दिसंबर को हुई इस रैली में अहसान राव नाम के मुस्लिम शख्स ने जय श्री राम और भारत माता की जय के नारे लगाए थे। उसका ये वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वायरल हुआ तो देवबंद के मौलाना मुफ्ती असद काजमी ने इस पर कड़ा एतराज जताया और इस गलती के लिए अल्लाह से माफी मांगने की सलाह दी। उलेमा मुफ्ती असद काजमी ने कहा कि इस शख्स को चाहिए कि मौलानाओं से मिलकर रजू करे और अल्लाह से तौबा करे। साथ ही कहा कि अपने दुनियावी आकाओं को खुश करने के लिए इस तरह के नारे नहीं लगाने चाहिए, क्योंकि इस तरह के नारे लगाने से इंसान इस्लाम से जाया हो जाता है। वहीं जय श्री राम का नारा लगाने वाले अहसान राव ने मीडिया के सामने आकर अपना पक्ष रखा है। राव ने कहा कि भगवान राम हमारे पूर्वज हैं और हम सभी राम के वंशज हैं। मुझे जय श्री राम बोलने में या भारत माता की जय बोलने में कोई दिक्कत नहीं है। जिस मुल्क में हम रह रहे हैं उसकी जय जयकार करनी चाहिए। उलेमाओं का क्या कहना है उसे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है।
अमेरिका और चीन के बीच तनातनी खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। अब खबर है कि अमेरिका चीन के बीजिंग में होने वाले ओलंपिक के राजनयिक बहिष्कार का ऐलान कर सकता है। तो वहीं जॉर्डन की एक अदालत ने राज्य के एक अस्पताल के निदेशक को 10 कोरोना रोगियों की मौत के मामले में 3 साल की सजा सुनाई है। उधर अटारी बॉर्डर पर 99 पाकिस्तानी नागरिक कुछ न कुछ कारणों से फंसे हैं। इसमें से एक गर्भवती महिला ने बच्चे को जन्म दिया है, जिसका नाम बॉर्डर रखा गया है। इसी बीच अफगानिस्तान में भूख की वजह से 10 लाख बच्चों की जान जाने की आशंका जताई जा रही है। हाल के महीने में वहां भूख का संकट गंभीर हो गया है। तो भारत के खिलाफ पाकिस्तान 14 वर्ष के उम्र के 300 से ज्यादा बच्चों को फियादीन हमले के लिए तैयार कर रहा है। इसमें 40 से ज्यादा बच्चों को वह कसाब की तरह आतंकी बनाने की फिराक में है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
अमेरिका चीन के बीजिंग में होने वाले ओलंपिक के राजनयिक बहिष्कार का ऐलान कर सकता है। अमेरिका का यह कदम अमेरिकी एथलीटों को प्रतिस्पर्धा करने से रोके बिना विश्व मंच पर चीन को एक कड़ा संदेश भेजने की कोशिश मानी जा रही है। 2022 के फरवरी में चीन के बीजिंग में शीतकालीन ओलंपिक खेल होने हैं। व्हाइट हाउस की तरफ से आमतौर पर ओलंपिक के उद्घाटन और समापन समारोह में एक प्रतिनिधिमंडल भेजा जाता है, लेकिन इस बार यह संभव नहीं लग रहा है। अमेरिका में शीर्ष सांसदों द्वारा भी राजनयिक बहिष्कार का आह्वान किया गया है। एनबीए बास्केटबॉल खिलाड़ी और मुखर मानवाधिकार अधिवक्ता एनएस कनेटर बहिष्कार का आह्वान करने वाली नवीनतम हाई प्रोफाइल लोगों में से एक है। याद रहे, पिछली बार 1980 में भी अमेरिका ने ओलंपिक का पूरी तरह बहिष्कार किया था, जब पूर्व राष्ट्रपति जिमी कार्टर पद पर थे। इस मामले पर यूरोपीय संसद के सांसदों ने सहमति जताते हुए कहा कि हमें चीन के मानवाधिकारों के हनन के कारण बीजिंग 2022 शीतकालीन ओलंपिक में हिस्सा लेने वाले निमंत्रण को अस्वीकार करना चाहिए। इसके साथ ही ईयू सांसदों ने अपनी सरकारों से मांग करते हुए उइगर मुसलमानों को लेकर चीन के व्यवहार और अधिक प्रतिबंध लगाने की बात भी कही। जॉर्डन के एक अदालत ने राज्य के एक अस्पताल के निदेशक को 10 कोरोना रोगियों की मौत के मामले में 3 साल की जेल की सजा सुनाई है। दरअसल कोर्ट ने माना कि कोरोना मरीजों की मौत ऑक्सीजन की कमी के कारण हुई। अस्पताल ने अपनी ओर से आवश्यक अर्हताओं को पालन में गलती की, जिसका खामियाजा लोगों को भुगतना पड़ा। अदालत ने इसके लिए अस्पताल के निदेशक को दोषी ठहराते हुए फैसला सुनाया। कोर्ट में अस्पताल निदेशक अब्दुल रजाक अल खशमान और चार सहयोगियों को साल्ट स्टेट अस्पताल में रोगियों की मौत के कारण का दोषी ठहराया गया। इसमें कोरोना मरीजों की ऑक्सीजन सपोर्ट निकालने के बाद मौत हो गई थी। हालांकि निदेशक अदालत के फैसले के खिलाफ 10 दिनों के भीतर अपील कर सकते हैं। बीते मार्च में जॉर्डन के एक अस्पताल में 10 कोरोना रोगियों की मौत हो गई थी। इसके बाद लोगों ने सड़क पर उतरकर सरकार के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन किए थे। यहां तक कि इस मामले को लेकर स्वास्थ्य मंत्री नजीर ओबेदत ने इस्तीफा तक दे दिया था। इस त्रासदी के बाद किंग अब्दुल्ला द्वितीय ने राजकीय अस्पताल का दौरा किया था, जहां सैकड़ों लोगों ने अपनी नाराजगी जाहिर की थी। भारत में लॉकडाउन लगने से पहले पाकिस्तान के कुछ लोग रिश्तेदारों से मिलने और धार्मिक स्थलों के दर्शन करने के लिए यहां आए थे। उसमें से 99 पाकिस्तानी नागरिक अभी भी यहीं फंसे हैं। इसमें बुजुर्ग, महिलाएं और बच्चे शामिल हैं। किसी न किसी तकनीकी खामी के चलते यह भारत से अपने वतन नहीं लौट पा रहे। करीब 71 दिन पहले यह पाकिस्तानी नागरिक वतन लौटने के लिए राजस्थान सहित भारत के अन्य प्रदेशों से अटारी सीमा पर पहुंचे थे। चूंकि इनके पास अटारी सीमा सड़क रास्ते से पाकिस्तान लौटने की इजाजत नहीं है, इसलिए पाक रेंजर्स ने इनको लेने से मना कर दिया। अब वतन लौटने के इंतजार में अटारी सीमा के बाहर रैन बसेरा में रह रहे हैं। उसी रैन बसेरा में एक पाकिस्तानी हिंदू महिला नींबू बाई भी है। वह गर्भवती थी। वह यहीं आसपास के डॉक्टरों से जांच करवा रही थी। 2 दिसंबर को अचानक ही उससे प्रसव पीड़ा शुरू हो गई।
तो आसपास के गांव की महिलाएं उसकी मदद के लिए वहां पहुंच गई। गांव के लोगों ने जहां तुरंत उसे मेडिकल सुविधा उपलब्ध करवाई, वहीं उनकी जरूरत के अनुसार कुछ सामान भी दिया। पाकिस्तान के जिला रहमिया के गांव राजनपुरा निवासी नवजन्मे बच्चे के पिता बालम राम ने बताया कि इमिग्रेशन विभाग के मुताबिक उनके दस्तावेज पूरे नहीं हैं, जिसके चलते उन्हें यहां रुकना पड़ा और 2 दिसंबर को उनके घर एक बच्चे ने जन्म लिया। क्योंकि बच्चे का जन्म अटारी बॉर्डर पर हुआ है तो उन्होंने इसका नाम बॉर्डर रख दिया है। तालिबान के 4 महीने के शासन में ही अफगानिस्तान बेहद बदहाली और तंगहाली के दौर में पहुंच गया है। आलम यह है कि 2 दशक से युद्धग्रस्त रहा देश अब भुखमरी की कगार पर पहुंच गया है। कुछ सहायता समूहों ने कहा है कि सर्दी के इस मौसम में भूख की वजह से 10 लाख बच्चों की जान जा सकती है। अफगानिस्तान में दशकों से कुपोषण की समस्या रही है और हाल ही के महीनों में भूख का संकट गंभीर हो गया है। इनमें से करीब 87 लाख लोग अकाल के करीब हैं, जो कि खाद्य संकट का सबसे खराब चरण होता है। सर्दी के बढ़ने के साथ मानवीय संगठनों ने चेतावनी दी है कि 10 लाख से अधिक बच्चों की जान जा सकती है। रिपोर्ट के अनुसार संकट संभावित रूप से नई तालिबान सरकार और संयुक्त राज्य अमेरिका के लिए हानिकारक है, जो आर्थिक प्रतिबंधों को कम करने के लिए बढ़ते दबाव का सामना कर रहा है। अफगानिस्तान में महीनों से अधिकतर लोगों की आमदनी बंद है, भले ही वो मजदूर हो या डॉक्टर, टीचर या अन्य किसी काम को करने वाले। खाने पीने की चीजों और अन्य मूलभूत वस्तुओं की कीमत बहुत अधिक होने की वजह से ये कई परिवारों के पहुंच से बाहर है। पाकिस्तान भारत के खिलाफ लगातार जहर उगलता रहा है। एक तरफ वह भारत में आतंकी घटनाओं को अंजाम दे रहा है, तो दूसरी तरफ वैश्विक मंचों पर खुद को पाक साफ साबित कर रहा है। हालांकि हर जगह उसे मुंह की खानी पड़ रही है। अब खबर है कि वह 14 वर्ष के उम्र के 300 से ज्यादा बच्चों को फियादीन हमले के लिए तैयार कर रहा है। इसमें 40 से ज्यादा बच्चों को वह कसाब की तरह आतंकी बनाने की फिराक में है। खुफिया सूत्रों के अनुसार पीओके टू कश्मीर साजिश के तहत आईएसआई भारत में बड़े फियादीन हमले की तैयारी कर रहा है। आईएसआई ने पीओके के मुजफ्फराबाद, गिलगित, पियोन और पब्बी जैसे कुछ जगहों पर 13 नए आतंकी ट्रेनिंग कैंप खोले हैं। कुछ ट्रेनिंग कैंप लॉन्चिंग पैड के पास है। खुफिया रिपोर्ट के मुताबिक तालिबान से लाए गए कुछ लोगों को भी यहां आतंकी ट्रेनिंग दी जा रही है। आईएसआई इन मासूम बच्चों को भविष्य में आतंकी बनाने के लिए चीन और तुर्की के हथियार चलाने, बम बनाने, उसे चलाने, जीपीएस चलाने जैसे अन्य चीजों का प्रशिक्षण दे रहा है। आईएसआई अधिकारी, सेना के अधिकारी और कुछ आतंकी संगठनों के भी ट्रेंड आतंकी इस ट्रेनिंग कैंप में बच्चों को प्रशिक्षण दे रहे हैं।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। कल फिर से मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।